आईए सुनिए गोदान भाग 26 लाला पटेश्वरी पटवारी समुदाय के सद्गुनों के साक्षा तवदार थे वैं ये न देख सकते थे कि कोई आसामी अपने दूसरे भाई की इंच भर भी जमीन दबाले नवे ये ही देख सकते थे कि आसामी किसी महाजन के रुपए दबाले गाओं के समस्त प्राणियों के हितों की रक्षा करना उनका परमधरम था समझोते या मेल जोल में उनका विश्वास न था ये तो निरजीवता के लक्षन है वे तो संघर्ष के उपासक थे जो जीवन का लक्षन है हाय दिन इसी जीवन को उतेजना देने का प्रयास करते रहते थे एक ना एक गुलज़डी छोड़ते रहते थे मंगरू सहा पर इन दिनों उनकी विशेश क्रिपा द्रिस्टी थी मंगरू सहा गाउं का सबसे धनी आगमी था पर स्थानी और राजनीती में बिलकुल भाग न लेता था रौब या अधिकार की लालसा उसे न थी मकान भी उसका गाउं के बाहर था जहां उसने एक भाग एक कुवा और एक छोटा साश शुव मंदिर बनवा लिया था बाल बच्चा कोई न था इसलिए लें देन भी गम कर दिया था और अधिकतर पूजा पाठ में ही लगा रहता था कितने ही आसामियों ने उसके रुपए हजम कर लिये थे पर उसने किसी पर नालिश फर्याद न की होरी पर भी उसके सूद ब्याज मिला कर कोई डेड़ सो हो गए थे मगर ना होरी को रिंड चुकाने की कोई चिंता थी और ना उसे वसूल करने की दो चार बार उसने तकाजा किया घुड का डांटा भी मगर होरी की दशा देखकर चुप हो बैठा अब की सैयोग से होरी की उख गाओं भर के उपर थी कुछ नहीं तो उसके दो डाई सो सीधे हो जाएंगे ऐसा लोगों का अनमान था पटेश्वरी परसाद ने मंगरू को सुझाया कि अगर इस वक्त होरी पर दावा कर दिया जाए तो सब रुपए बसूल हो जाएं मंगरू इतना द्यालो नहीं जितना आलसी था जन्जट में ना पढ़ना चाहता था मगर जब पटेश्वरी ने जिम्मा लिया कि उसे एक दिन भी कचहरी न जाना पड़ेगा ना कोई दूसरा कष्ट होगा बैठे बिठाए उसकी डिगरी हो जाएगी तो उसने नालिश करने की अनुमती दे दी और अदालत खर्च के लिए रुपए भी दे दी खेत के किनारे जमा हो गया होरी मंगरू सहा के पास तोड़ा और धनिया पटेश्वरी को गालियां देने लगी उसकी सहज बुद्धी ने बता दिया कि पटेश्वरी ही की कारस्तानी है बगर मंगरू सहा पूजा पर थे मिल न सके और धनिया गालियों की वर्षा करके भी पटेश्वरी का कुछ बिगार न सकी उधर उख डेड़ सो रुपे में निलाम हो गई और बोली भी हो गई मंगरू सहाही के नाम कोई दूसरा आदमी ना बोल सका दाता दीन में भी धनियां की गालियां सुनने का साहस न था धनिया ने होरी को उतेजित करके कहा बैठे क्या हो जाकर पटवारी से पूछते क्यों नहीं यही धर्म है तुम्हारा गाउं घर के आदमियों के साथ होरी ने देनता से कहा पूछने के लिए तुन्हें मुह भी रखा हो तुरी गालियां क्या उन्होंने न सुनी होंगी जो गाली खाने का काम करेंगा उसे गालियां मिलेंगी तु गालियां भी देगी और भाई चारा भी निभाएगी देखूंगी मेरे खेत के नगीच कौन जाता है मील वाले आकर काट ले जाएंगे तू क्या करेगी और मैं क्या करूंगा गालियां दे कर अपनी जीब की खुजली चाहे मिटा ले मेरे जीते जी कोई मेरा खेट काट ले जाएगा हाँ तेरे और मेरे जीते जी सारा गाउं मिल कर भी उसे रोक नहीं सकता हब बैचीज मेरी नहीं मंगरू सहा की है मंगरू सहा ने मरमर कर जेट की तो पहरी में सिंचाई और गोडाई की थी वैस अब तू ने किया मगर हब बैचीज मंगरू सहा की है हम उनके करजदार नहीं है उख तो गई लेकिन उसके साथ ही एक नई समस्या आपड़ी दुलारी इसी उख पर रुपए देने को तयार हुई थी अब बैकिस जमानत पर रुपए दे अभी उसके पहले ही के दो सो रुपए पड़े हुए थे सोचा था उख से पुराने रुपए मिल जाएंगे तो नया हिसाब चलने लगेगा उसकी नजर में होरी की साख दो सो तक थी इससे ज्यादा देना जोखिम था सहालग सिर पर था तिथी निस्चित हो चुकी थी गौरी महतों ने सारी तैयारियां कर ली होंगी अब विवाह का टलना असंभब था होरी को ऐसा क्रोध हाता था कि जाकर दुलारी का गला दबा ले जितनी चिरौरी विनती हो सकती थी बै कर चुका मगर बै पत्थर की देवी जरा भी न पसीजी उसने चलते चलते हाथ बांद कर कहा दुलारी मैं तुम्हारे रुपए लेकर भाग न जाऊंगा ना इतनी जल्दी मरा ही जाता हूँ खेत है, पेर पालों है, घर है, जवान बेटा है तुम्हारे रुपए मारे न जाएंगे मिरी इज़त जा रही है इसे संभालो मगर दुलारी ने देया को वेपार में मिलाना सुईकार ना किया अगर वेपार कूबे देया का रूप दे सकती तो उसे कोई आपती न होती पर देया को वेपार का रूप देना उसने न सिखा था हूरी ने घर आकर धनिया से कहा अब धनिया ने उसी पर दिल का कुबार निकाला यही तो तुम चाहते थे होरी ने जखमी आंखों से देखा मेरा ही दोस है किसी का दोस हो हुई तुम्हारे मन की तेरी इच्छा है कि जमीन रहन रख दूँ जमीन रहन रख दोगे तो करोगे क्या मजूरी मगर जमीन दोनों को एक सी प्यारी थी उसी पर तो उनकी इज़त और आवरू अवलंबित थी जिसके पास जमेन नहीं बै ग्रिहस्त नहीं मजूर है होरी ने कुछ जवाब नपाकर पूचा तो क्या कहती है धनिया ने आथ कंट से कहा कहना क्या है गौरी बारात लेकर आएंगे एक जुन खिला देना सवेरे बेटी बिधा कर देना दुनिया हसेगी हस ले वगवान की यही इच्चा है कि हमारी नाक कटे मुह में कालिक लगे तो हम क्या करेंगे सहसा नहीं चुंदरी पहने सामने से जाती हुई दिखाई दी होरी को देखते ही उसने जरा सा गोंगट निकाल लिया उससे समधी का नाता मानती थी धनिया से उसका परिचे हो चुका था उसने पुकारा आज किधर चली समधिन आओ बैठो नहुरी ने दिखविजे कर लिया था और अब जन्मत को अपने पक्ष में वटोर लेने का प्रियास कर रही थी आकर खड़ी हो गई धनिया ने उसे सिर से पाउं तक आलोचना की आँखों से देख कर कहा आज इसर कैसे भूल पड़े नहुरी ने कातर स्वर में कहा ऐसे ही तुम लोगों से मिलने चली आई बेटिया का अब्याहा कब तक है धनिया संदिक्त भाव से बोली भगवान की अधीन है जब हो जाए मैंने तो सुना इसी सहालक में होगा तिथी ठीक हो गई है हाँ तिथी तो ठीक हो गई है मुझे भी नियोता देना तुमारी तो लड़की है नियोता कैसा दहेज का सामान तो मंगवा लिया होगा ज़रा मैं भी देखूँ धनिया असमंजस में पड़ी क्या कहे होरी ने उसे संभाला अभी तो कोई सामान नहीं मंगवाया है और सामान का क्या करना है कुसकन्या तो देना है नोरी ने अविश्वास भरी आँखों से देखा कुसकन्या क्यों दोगे मैं तो पहली बेटी है दिल खोल कर करो होरी हसा मानो कह रहा हूँ तो मैं चारों और हरा दिखाई देता होगा यहां तो सूखा ही पड़ा हुआ है रुपए पैसे की तंगी है क्या दिल खोल कर करूँ तुमसे कौन परदा है बेटा कमाता है तुम कमाते हो फिर भी रुपए पैसे की तंगी किसे बिस्वास आएगा बेटा ही लायक होता तो फिर कहे कारूना था चिठ्थी पत्तर तक भेजता नहीं रुपए क्या भेशेगा ये दूसरा साल है एक चिठ्थी नहीं इतने में सोना बैलों के चारे के लिए हर्याली का एक गठर सिर पर लिए यौवन को अपने अंचल से चुराती ही बालिका सी सरल आई और गठा वहीं पटक कर अंदर चली गई नहीं नहीं ने का लड़की तो खूप से आनी हो गई है धनियां बोली लड़की की बाड़ रेंड की बाड़ है है अभी कैदिन की वर तो ठीक हो गया है ना हाँ वर तो ठीक है रुपए का बंदोबस्थ हो गया तो इसी महीने में व्याह कर देंगे नहुरी दिल की ओची थी इधर उसने जो थोड़े से रुपए जोड़े थे वे उसके पेट में उचल रहे थे अगर मैं सोना के व्याह के लिए कुछ रुपए दे दे तो कितना यश मिलेगा सारे गाउ में उसकी चर्चा हो जाएगी लोग चकीत होकर कहेंगे नहुरी ने इतने रुपए दिये बड़ी देवी है हुरी और धनिया दोनों घर घर उसका बखान करते फिरेंगे गाउ में उसका मान समान कितना बढ़ जाएगा बैहंगली दिखाने वालों का मुँ सीधेगी फिर किसकी हिम्मत है जो उस पर हंसे या उस पर आवाजें कसे अभी सारा गाउं उसका दुस्मन है तब सारा गाउं उसका हितैशी हो जाएगा इस कलपना से उसकी मुद्रा खिल गई थोड़े बहुत से काम चलता हो तो मुझसे ले लो जब हाथ में रुपए आ जाए तो दे देना होरी और धनिया दोनों ही ने उसकी होर देखा नहीन नोहरी दिल लगी नहीं कर रही है दोनों की आँखों में विसमे था कृतक गता थी संदेह था और लजजा भी नही होरी उतनी बूरी नहीं है जितना लोग समझते है नही ने फिर कह कैसे भी हुआ हो पर अब तो तो तुम हमारे समधी हो बूरी ने सकचाते हुए कह तुम्हारे रुपय तो घर में ही है जब काम पड़ेगा ले लेंगे आदमी अपनों ही का भरुसा तो करता है मगर उपर से इंतजाम हो जाये तो घर के रुपए क्यों छूए दनिया ने अनुमोधन किया हाँ और क्या नहरी ने अपना बन जताया जब घर में रुपए हैं तो बाहर वालों के सामने हाथ क्यों फैलाओ सूद भी देना पड़ेगा उस पर इस्ताम लिखो गवाही कराओ दस्तूरी दो खुसामत करो हाँ मेरे रुपए में छूट लगी हो तो दूसरी बात है होरी ने संभाला नहीं नहीं नहरी जब घर में काम चल जाएगा तो बाहर क्यों हाथ फैलाएंगे लेकिन आपस वाली बात है खेती बारी का भरुसा नहीं तुम्हें जल्दी कोई काम पड़ा और हम रुपए ना चुटा सके तो तुम्हें भी बुरा लगेगा और हमारी जान भी संकट में बढ़ेगे इससे कहता था नहीं लड़की तो तुम्हारी है मुझे अभी रुपए की ऐसी जल्दी नहीं है तो तुम्हें ही से ले लेंगे कन्यादान का फल भी क्यों बाहर जाए कितने रुपए चाहिए तुम कितने दे सकोगी सौ में काम चल जाएगा हुरी को लाला चाया भगवान ने छप पर भाट कर रुपए दिये हैं तो जितना ले सके उतना क्यों ना ले सौ में भी चल जाएगा पांच सो में भी चल जाएगा जैसा होसला हो मेरे पास कुल दो सो रुपए हैं वे मैं दे दूँगी तो इतने में बड़े खुसफैली से काम चल जाएगा हनाज घर में है मगर ठकुराईन आज तुम से कहता हूँ मैं तुम्हें हैसी लच्छे में ना समझता था इस जमाने में कौन किसकी मदद करता है तुम्हें मुझे डूबने से बचा लिया दिया बत्ती का समय आ गया था ठंडक पढ़ने लगी थी जमीन ने नीली चादर ओड़ ली थी धनिया अंदर जाकर अंगीठी लाई सब तापने लगे पौाल के परकाश में छबीली, रंगीली, कुल्टा, नोहरी उनके सामने वर्दान सी बैठी थी इस समय उसकी उन आंखों में कितनी सहर द्याता थी कापोलों पर कितनी लज्जा, होटों पर कितनी सत्प्रे रना कुछ देर तक इधर उधर की बातें करके नोहरी उट खड़ी हुई और ये कहती हुई घर चली अब देर हो रही है, कल तुम आकर रुपए ले ले लना मैं तो चलो मैं तुम्हें पहुँचा दूँ, नहीं नहीं तुम बैठों मैं चली जाओंगी जी तो चाहता है तुम्हें कंदों पर बेढ़ा कर पहुँचाओं नोखे राम की चपाल गाओं के दूसरे सिरे पर थी और बाहर जाने का रास्ता साफ था दोनों उसी रास्ते से चले, अब चारों और सन्नाटा था नहरी ने कहा, तनिक समझा थे तेरावत को, क्यों सबसे लड़ाई किया करते हैं जब इन ही लोगों के बीच में रहना है तो ऐसे रहना चाहिए ना कि चार आदमी अपने हो जाएं और इनका हाल ये है सबसे लड़ाई, सबसे जगड़ा जब तो मुझे परदे में नहीं रख सकते, मुझे दोसरों की मज़ूरी करनी पड़ती है तो ये कैसे निप सकता है कि मैं ना किसी से हंसू ना बोलू, ना कोई मेरी और ताके ना हंसे ये सब तो परदे ही में हो सकता है, पूछो कोई मेरी और ताकता या घूरता है तो मैं क्या करूँ उसकी आँखे तो नहीं फोड सकती फिर मेल मुहबत से आदमी के सो खाम निकलते हैं जैसा समय देखो वैसा बेवार करो तुम्हारे घर हाथी जुमता था तो अब तुम्हारे किस काम का अब तो तुम तीन रुपे के मजूर हो मेरे घर सो भेंसे लगती थी लेकिन अब तो मुझूर हूँ वगर उनकी समझ में कोई बाद आती ही नहीं कभी लड़कों के साथ रहने की सोचते हैं कभी लखनो जाकर रहने की सोचते हैं नाक में दम कर रखा है मेरे बोरी ने ठकर सुहाती की ये भोला की सरासर नारानी है बूड़े हुए हब तो उन्हें समझानी चाहिए मैं समझा दूँगा तो सवेरी आ जाना रुपए दे दूँगी कुछ लिखा पड़ी तुम मेरे रुपए हाजम ना करोगे मैं जानती हूँ उसका घर आ गया था वे अंदर चली गई होरी घर लोटा